Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इस तरह का जेंट्स स्वेटर के लिए डिज़ाइन बता रही हूँ। इसको आप लेडीज़, जेंट्स, बच्चों के में भी डाल सकते हैं, पर जेंट्स स्वेटर में ये ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने इस तरह से थोड़ा सा प्लेन बनाया है। अब हम सेंटर में से ट्वेल्व नीडल्स ले लेंगे इस तरह से, और इसके दोनों साइड हम एक एक नीडल खाली कर लेंगे। आप इसी तरह से बीच में गैप दे के बना सकते हैं। बीच में जैसे एट नीडल्स का गैप दे दिया, फिर से यही पैटर्न लगा डाल लिया। अब हम फोर सिलाइयाँ लगाएंगे, one two three four. Four सिलाइयाँ लगाने के बाद हम यहाँ एक साइड से सिक्स नीडल ट्रांसफ़र टूल में ले लेंगे, थ्री एंड थ्री सिक्स। अब जो लास्ट वाली है उनको सेंड इस तरह से ट्रांसफ़र कर लेंगे राइट साइड में, और राइट साइड वालों को लेफ़्ट साइड में। इस तरह से दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही करेंगे। सिक्स नीडल्स जो है ट्रांसफ़र टूल में ले लेंगे। अब जो राइट साइड की उनको लेफ़्ट साइड और लेफ़्ट साइड वाली को राइट साइड ट्रांसफ़र कर लेंगे। नीडल्स को थोड़ा आगे कर लेते ताकि जो जब हम अपनी मशीन को चलाएं तो वो अटके नहीं। और फिर फोर सिलाइयाँ लगाएंगे, one two three four. Four सिलाइयाँ लगाने के बाद फिर से हम इसी तरह से ट्रांसफ़र कर लेंगे। पहले लेफ़्ट साइड से हम सिक्स नीडल ले लेंगे ट्रांसफ़र टूल में, फिर जो लेफ़्ट साइड की नीडल है उनको राइट साइड ले जाएंगे और राइट साइड वाली नीडल को लेफ़्ट साइड ले जाएंगे इस तरह से। दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही करेंगे। सिक्स नीडल्स है इनको हमने ले लिया, जो राइट साइड की थी उनको हम लेफ़्ट साइड ले गए और लेफ़्ट साइड वाले को राइट साइड। फिर से हम इन नीडल्स को आगे कर लेंगे और अब हम एट सिलाइयाँ लगाएंगे। पहले हमने फोर सिलाइयाँ लगाई थी, अब eight. One two three four five six seven eight. Eight सिलाइयाँ लगाने के बाद फिर से हम नीडल्स को ट्रांसफ़र करेंगे, थ्री एंड थ्री। अब हम इस नीडल जो राइट साइड की नीडल है उनको लेफ़्ट साइड पहले ले जाएंगे, फिर लेफ़्ट साइड वाली को राइट साइड। दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही करेंगे। सिक्स नीडल को ले लिया हमने ट्रांसफ़र टूल में, फिर जो लेफ़्ट साइड वाली नीडल थी उनको राइट साइड ले गए पहले, और फिर बाहर जो बाहर की साइड नीडल थी उन दोनों साइड से हम अंदर ले आए। जो बीच के सिक्स नीडल थे उनको थ्री एक साइड ट्रांसफ़र कर लिया और थ्री जो है दूसरी साइड। फिर हम फोर सिलाइयाँ लगाएंगे इस तरह से। फिर से हम सिक्स एक साइड से सिक्स नीडल ट्रांसफ़र कर लेंगे। पहले जो बीच वाली है उनको हम लेफ़्ट साइड लेके गए, फिर लेफ़्ट साइड को राइट साइड ले आए। दूसरी साइड से भी हम यही मेथड रिपीट करेंगे, सेम यही नीडल को ट्रांसफ़र करेंगे।
जो सेंटर वाली है उनको राइट साइड ले गए, फिर राइट साइड को लेफ़्ट साइड। तो जो दोनों लेफ़्ट साइड, दोनों बाहर वाली साइड से जहाँ पे नीडल खाली है उन सिक्स नीडल को हम दोनों साइड से थ्री थ्री नीडल अंदर ले आए हैं। और फिर से हम सिलाइयाँ लगाएँगे one two three four five six seven eight. Eight सिलाइयाँ लगाने के बाद फिर से हम नीडल्स को ट्रांसफ़र करेंगे। Three and three, six needle हो गई। अब जो बाहर वाली नीडल है उनको हम अंदर की साइड ले आएँगे इस तरह से, और जो अंदर वाली नीडल है उनको जो खाली नीडल है उस साइड ले आएँगे इस तरह से। और दूसरी साइड से भी हम सेम ऐसे ही करेंगे, थ्री और थ्री। पहले हम जो बाहर वाली नीडल है उनको अंदर सेंटर में ले आए, फिर जो सेंटर वाली नीडल थी थ्री उनको बाहर से बाहर ले आए दोनों साइड से। मतलब दोनों जो सिक्स नीडल है उनको सेम ट्रांसफ़र करना है। फिर फोर सिलाइयाँ लगाएँगे, फिर से हम नीडल्स को इसी तरह से ट्रांसफ़र करेंगे, थ्री और थ्री सिक्स सेंटर में ले आए लास्ट वाली थ्री नीडल को, और जो सेंटर वाली नीडल्स थी उनको बाहर की साइड ले गए। इसी तरह से दूसरी साइड से भी हम करेंगे। पहले जो बाहर वाली नीडल्स है इसको हम यहाँ अंदर ले आएँगे और फिर अंदर वाली नीडल को बाहर की साइड ले जाएँगे इस तरह से। सारी नीडल्स आगे कर लेंगे और एट सिलाइयाँ लगानी है। इस तरह से हमने ये एट सिलाई लगा ली और फिर से थ्री और थ्री नीडल को हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। जो थ्री नीडल सेंटर वाली है उनको बाहर की साइड, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं इस तरह से। और दूसरी साइड से भी हम सेम ट्रांसफ़र करेंगे, मतलब जो सेम सिक्स नीडल है उनको सेम ट्रांसफ़र करेंगे हम। पहले हम बाहर ट्रांसफ़र करेंगे, ये हमने गलत ट्रांसफ़र किया, जैसे ये इस तरह से आएगा तो ये गलत हो जाएगा। तो पहले जो है हम फिर से इनको ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अगर इस इस तरह से करोगे तो वो सारा डिज़ाइन जो है वो हमारा गलत हो जाएगा। तो पहले बीच वाली सिलाइयों को हमने बाहर की साइड ट्रांसफ़र किया, फिर बाहर वाली को अंदर की साइड बाद में ट्रांसफ़र किया इस तरह से। तो पैटर्न को देख के हमें नीडल्स को ट्रांसफ़र करना होगा। फिर हम फोर सिलाइयाँ लगाएंगे, फिर से इसी तरह से नीडल्स को ट्रांसफ़र करेंगे। पहले सेंटर वाली सिलाई को बाहर की साइड, फिर बाहर वाली को अंदर की साइड। यहाँ पे भी ऐसे ही करेंगे। पहले जो सेंटर वाली तीन नीडल है उनको बाहर की साइड इस तरह से ट्रांसफ़र किया, फिर बाहर वाली को इस तरह से अंदर की साइड ट्रांसफ़र कर लेंगे।
अब एट सिलाइयाँ लगाएँगे। One, two, three, four, five, six, seven, eight. इस तरह से मैं दिखाती हूँ आपको हमारा डिज़ाइन। ये इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन बन के आया है। इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन बन के आया है। इसको आप कार्ड वाली मशीन में भी बना सकते हैं। अगर आप कार्ड वाली मशीन को चलाना सीखना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरे दूसरे चैनल Rudra Creation को सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसका लिंक मैं आपको सब्सक्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.